Hey guys, good morning, welcome to new video. इस वीडियो में आप सीखेंगे कि char aur achar sankhya का jod ghatana guda और bhag किस तरह से किया जाता है। लेकिन इसे सीखने से पहले आप ये जान लीजिए कि char aur achar sankhya कहा किसे जाता है। A B C D X Y Z इस तरह की संख्याओं को char sankhya कहा जाता है और one two three four five six इस तरह की संख्याओं को achar sankhya कहा जाता है। तो आइए सीखते हैं कि char aur achar sankhya का jod ghatana guda और bhag किस तरह से किया जाता है। तो आइए पहले देखते हैं कि जोड़ और घटाना किस तरह से किया जाता है अगर संख्याएं char aur achar एक साथ में दी हों तो। और आपको ये बात मालूम है कि एक्स वाई जेड इस तरह के नंबरों को char sankhya कहा जाता है और one two three four five इस तरह के नंबरों को achar sankhya कहा जाता है। तो char aur achar संख्याएं अगर एक साथ में दी हों तो आपको सिर्फ char sankhya को देखना है कि कौन-कौन सी char संख्याएं एक तरह की हैं, क्योंकि एक ही तरह की char संख्याएं आपस में जुड़ या घट सकती हैं, अलग-अलग तरह की char संख्याएं आपस में जुड़ या घट नहीं सकती हैं। जैसे कि x है और y है, ये char sankhya है, ये आपस में जुड़ या घट नहीं सकती है। ये x है और यहाँ पर x है, तो यही दोनों नंबर आपस में जुड़ या घट सकते हैं। तो इसके x के आगे थ्री लिखा है, आपको दिख रहा है, इस x के आगे कोई नंबर नहीं है। तो अगर किसी भी char sankhya के आगे कोई नंबर ना हो तो आप ये मान लीजिए उसके आगे वन होगा। तो वन एक्स और थ्री एक्स जब आपस में जोड़ेंगे तो कितना आएगा, फोर एक्स आ जाएगा। और उसके बाद जो दूसरी char sankhya है उसको वैसे ही लिख देंगे। आपको क्या करना है, सिर्फ इसके आगे वाले जो नंबर है उसको जोड़कर लिख देना है और जो char sankhya है उसको एक ही बार वैसे लिख देना है। तो इस तरह से हम इसको जोड़ सकते हैं और ये आपका आंसर आ गया है। अब घटाएंगे किस तरह से char aur achar sankhya को, वो भी एक ही तरह का है। इसमें क्या करना है, फाइव वाई है, टू वाई है, एक ही तरह की char sankhya है तो ये आपस में जुड़ या घट सकती है, और टू एक्स ये अलग char sankhya है तो ये नहीं जोड़ेंगे या घटाएंगे। तो अब ये देखिए फाइव वाई है और इसके आगे कोई निशान नहीं है, तो आप अपने मन से मान लीजिए इसके आगे प्लस होगा। अगर इसके आगे माइनस होता तो दिखाई देता, और कोई निशान नहीं है तो आप अपने मन से मान लेंगे प्लस लगा हुआ है। और इस टू वाई के आगे माइनस है तो प्लस और माइनस आपस में घट जाएगा। फाइव वाई में से टू वाई घटा देंगे तो कितना बचेगा, थ्री वाई बचेगा। अब इसके आगे निशान कौन सा लगाएं, प्लस या माइनस, तो वो कैसे डिसाइड करेंगे, जो नंबर बड़ा होगा उस नंबर के आगे जो निशान होगा वही लगेगा। तो फाइव और टू में बड़ा है फाइव और फाइव के आगे प्लस है तो यहाँ प्लस लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप मान लीजिए, समझ लीजिए कि इसके आगे प्लस ही होगा क्योंकि ये नंबर सबसे आगे लिखा है। माइनस आता तो लगाना ज़रूरी होता। अब माइनस टू एक्स लिखा है तो माइनस टू एक्स हम लिख देंगे। तो इस तरह से हमने इस नंबर को घटाकर लिख दिया। तो आपने जोड़ना और घटाना सीख लिया char aur achar संख्याओं का। तो आइए अब देखते हैं कि मल्टीप्लाई किस तरह से किया जाता है char aur achar संख्याओं का। पहला एग्जांपल है मल्टीप्लाई का, फोर एक्स मल्टीप्लाई या फिर इंटू, इसे कुछ भी पढ़ सकते हैं, थ्री एक्स स्क्वायर। तो इसका मल्टीप्लाई किस तरह से करेंगे, आप आगे नंबर देखिए, जो achar संख्याएं हैं, जो one two three four five इस तरह के जो नंबर हैं उसको सिंपली आप मल्टीप्लाई कर लेंगे। जैसे चार है और तीन है, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह आएगा, चार तिया बारह होता है, वो लिख दिया। उसके बाद देखिए नंबर ये लिखा है एक्स, ये लिखा है एक्स स्क्वायर, तो आपको क्या करना है, जो नंबर यहाँ पर लिखा है उसको एक बार लिख देना है। जैसे एक्स है, एक्स है तो उसको एक बार लिख दिया, और इसके ऊपर कोई नंबर लगा हुआ है टू तो ठीक है, और इसके ऊपर कोई नंबर नहीं लगा है तो आप मान लीजिए इसके ऊपर नंबर वन होगा। अगर वन के अलावा कोई भी नंबर होगा तो वो आपको लगा हुआ दिखाई देगा, और इसके ऊपर कोई नंबर नहीं तो इसका मतलब वन है। अब आपको क्या करना है, ये दोनों एक ही तरह क्या है, एक्स एक्स एक ही तरह की चर संख्या है तो उसको एक बार लिख देंगे और जो ऊपर वाली पावर है उसको जोड़ देंगे तो दो और एक मिला के तीन हो जाएगा। इस तरह से इसका मल्टीप्लाई कंप्लीट हो जाएगा char aur achar sankhya का। अब एक एग्जांपल और देख लीजिए, अगर कुछ ब्रैकेट में लिखा हो बाहर हो तो कैसे मल्टीप्लाई करेंगे। तो आप क्या करेंगे, इसका जो बाहर नंबर लिखा है इसका मल्टीप्लाई इसमें भी होगा और इसका मल्टीप्लाई इसमें भी होगा। तो हम क्या करेंगे, दो का तीन में मल्टीप्लाई करेंगे, दो तिया कितना होता है, पहले आप इसको ऐसे ही लिख लीजिए two x multiply three y और फिर प्लस लगा है तो प्लस लगा देंगे, फिर टू एक्स है और फाइव एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स इस तरह से लिखेंगे, मल्टीप्लाई फाइव एक्स इस तरह से लिखेंगे। अब इसका मल्टीप्लाई कर लीजिए, दो तिया छः होता है लिख देंगे, एक्स और वाई अलग अलग तरह की चर संख्या है तो इसको एक्स और वाई इस तरह से लिख देंगे। एक ही तरह की थी तो उसे एक बार लिखा और ऊपर की पावर को जोड़कर लिख दिया, और अलग अलग है तो इसको इस तरह से लिख देंगे। उसके बाद प्लस है तो प्लस लगा देंगे, फिर अचर संख्या one two three four five जो भी है उसको आपस में मल्टीप्लाई सिंपली कर लेंगे, पाँच दूना दस होता है दस लिख देंगे, और x यहाँ पर भी है x यहाँ पर भी है, इसका मतलब x की पावर टू आ जाएगी। इस तरह से इसका आंसर आ जाएगा। तो मल्टीप्लाई करना भी अगर आपने सीख लिया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए अब हम डिवाइड करना सीख लेते हैं। तो आइए अब देखते हैं डिवाइड किस तरह से करेंगे char aur achar sankhya का। यहाँ पर लिखा हुआ है थ्री एक्स की पावर फोर वाई डिवाइड यानी कि भाग टू एक्स वाई, तो हमें इस नंबर को इस नंबर से डिवाइड करना है। तो इसको आप सिंपली जैसे डिवाइड करते हैं वैसे भी कर सकते हैं और बटे वाले डिवाइड की तरह उस तरह से भी कर सकते हैं। तो एक तरीका तो ये है, आप ये जो नंबर लिखा है टू एक्स वाई इस तरह से लिखिए टू एक्स वाई और इस तरह का सिंबल बनाइए, फिर थ्री एक्स की पावर फोर लिखा है, वाई लिखा है, इस तरह से लिखकर और इस तरह का सिंबल बना के आप इसे सिंपली भी डिवाइड कर सकते हैं। मगर ये तरीका मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताऊंगा। अगर ये तरीका भी सीखना है तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको ये तरीका भी करना सिखा दूंगा। लेकिन यहाँ पर मैं आपको डायरेक्ट बटे वाले डिवाइड की तरह से दिखाऊंगा कि इसे किस तरह से आप डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है थ्री एक्स की पावर फोर वाई, तो इसे इस तरह से लिख देंगे और डिवाइड की जगह बटे का निशान लगाएंगे, इस तरह की लाइन खींचेंगे और जो बाद में नंबर है उसे टू एक्स वाई नीचे लिख देंगे। अब दूसरे स्टेप में आपको क्या समझना है और क्या करना है, कोई भी नंबर हो और उसकी जितनी पावर होती है, जैसे x की पावर फोर है तो इसका मतलब ये होता है कि x multiply में चार बार लिखा हुआ है। तो आप अगर चाहें तो इसे लिख सकते हैं थ्री एक्स की पावर थ्री मल्टीप्लाई, या फिर बूंदी लगा दीजिए, इस बूंदी का मतलब भी है मल्टीप्लाई। तो थ्री एक्स की पावर थ्री और उसके बाद एक बार x लिख लीजिए, क्योंकि x की पावर थ्री और x को जब जो मल्टीप्लाई करेंगे तो x की पावर फोर आ जाएगा। और अगर आप चाहते तो इसको x को मल्टीप्लाई में चार बार भी लिख सकते थे, तो जैसे आप चाहें वैसे लिख सकते हैं। उसके बाद आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई y लिखा है तो y लिख दिया, फिर नीचे बटे में क्या है, टू है, मल्टीप्लाई x है, मल्टीप्लाई y है। अब आपको ऊपर नीचे कैसे काटेंगे, देखिए y से y पूरा कट जाएगा, x से x एक कट जाएगा, टू से ऊपर कुछ कटेगा नहीं, तो इसे सॉल्व करके आ गया थ्री एक्स की पावर थ्री और कुछ है नहीं ऊपर और नीचे बचा टू, तो इसे सॉल्व करके आपका आंसर इस तरह से आ गया। तो इस तरह से डिवाइड किया जाता है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। मैं फिर हाजिर होऊंगा किसी और नई वीडियो में, जब तक के लिए बने रहिए jak sir के साथ।